Hello everyone, welcome to Gulshan Academy. और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नोटिफिकेशन पर जो कि कल जारी किया गया है nta के द्वारा। तो ये जो है ugc net का जो ये नोटिफिकेशन है, इसमें मैं आपको वो बातें बताने वाला हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं ugc net के लिए तो, ठीक है। <clears throat> क्योंकि फॉर्म भरने से पहले अगर आप ये गलती करते हैं तो इससे हो ये सकता है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो ऐसी गलती ना हो, इसलिए जो है आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन को जानना ज़रूरी है। तो जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, वही जो है हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> देखें, अगर हम बात करें सबसे पहले <clears throat> dates की, ठीक है, तो डेट्स सबसे पहले बता दूं मैं, 29 दिसंबर से फॉर्म इसके शुरू हैं और 27 जनवरी तक फॉर्म चलेंगे इसके, ठीक है। ugc net की वेबसाइट जो है U G C dot, U G C net dot N T A dot N I C dot in, यहीं से आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। और फीस की जो डेट है, फीस आप भर सकते हैं 18 जनवरी तक, और फीस जो बताई गई है वो बताई गई है जनरल कैंडिडेट के लिए 1100, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 550 और एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या फिर ट्रांसजेंडर या थर्ड जेंडर के लिए ती-, अ, दो सौ पचहत्तर रुपये फीस रखी गई है, ठीक है। तो इस तरीके से फीस जो है, अ, इस बार दी गई है, ऑनलाइन पेमेंट आपको करनी होगी। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो इस बार वो भी क्लियर कर दिया गया है एकदम कि 21 से 10 मार्च के बीच में एग्ज़ाम होगा। मैंने अभी 2 दिन पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था, अ, nta का कैलेंडर, अ, जब मैं आपको बता रहा था कि कौन-कौन सा एग्ज़ाम कब होगा, तो उसमें फरवरी का जो था वो एग्ज़ाम मिस था कि कौन सा एग्ज़ाम फरवरी को होगा, तो मैंने आपको बताया था कि नेट का एग्ज़ाम जो है फरवरी में हो सकता है, ठीक है। तो बस वही डेट है, फिर से, अ, nta के द्वारा बता दी गई है कि 21 फरवरी से जो है 10 मार्च तक आपका नेट का एग्ज़ाम होगा। और एडमिट कार्ड जो है, एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे फरवरी के फर्स्ट, अ, और सेकंड वीक में, ठीक है। एडमिट कार्ड आपके सेकंड वीक में आएंगे फरवरी के। और सिटी इंटीमेट जो है, यानी कि परीक्षा का केंद्र जो है आपको, आ, बताया जाएगा, मतलब सिटी बताई जाएगी कौन से सिटी में आपका है वो बताया जाएगा आपको फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में, ठीक है। एग्ज़ाम पैटर्न में कोई चेंज नहीं है, वही, अ, एग्ज़ाम है, 2 शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, 9 से 12 और 3 से 6 वाली शिफ्ट में, ठीक है। और हाँ, पिछली बार अधिकतर लोगों ने जो है, अ, ये गलती की थी, ये चीज़ आपको याद रखना है कि अगर आप लोग जो है अप्लाई कर रहे हैं ugc net के लिए तो आप एक से ज़्यादा एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है, एक से ज़्यादा एप्लीकेशन आप सबमिट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पिछली बार ये हुआ था कि एक एक स्टूडेंट ने दो दो फॉर्म जो है सबमिट किए थे, जिससे होता यह है कि जो बच्चा होता है वो दो जगह से एग्ज़ाम देता है, ठीक है, इससे उसके चांसेस जो है बढ़ते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, nta के द्वारा जो है ऐसे स्टूडेंट्स को स्पेशली कैच कर लिया जाता है और फिर उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो Cancel कर दिया जाता है। तो ये चीज़ जो है आपको याद रखनी है, ऐसी गलती ना करें कि एक ही बार फॉर्म भरना है आपको। ओके, नेक्स्ट जो चीज़ है जानने वाली वो ये कि आ, हाँ, ये जो एग्ज़ाम हो रहा है आपका, इसके अंदर और भी कई सारी जो स्कॉलरशिप हैं, फेलोशिप्स हैं, वो भी ऐड की गई हैं, जैसे कि national fellowship of for schedule caste, ठीक है, और बैकवर्ड अदर बैकवर्ड क्लासेस वाली, और उसके बाद Maulana Azad national fellowship scheme for minorities, ठीक है। तो ये तीन स्कॉलरशिप जो है वो भी इसमें जो है इस परीक्षा से में अप्लाई होगी। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि candidate aspiring for the fellowships listed above shall also have to apply for the test, यानी इस टेस्ट के तहत जो है इन स्कॉलरशिप को भी जो है कवर किया जाएगा। अब मोड ऑफ एग्ज़ाम देख लें कि जो एग्ज़ाम है वो किस मोड में होगा। ऑनलाइन मोड में होता है और पैटर्न बिल्कुल वही है, नो चेंज। पेपर वन में पचास क्वेश्चन, पेपर टू में सौ क्वेश्चन। पेपर वन जो होगा वो सौ मार्क्स का होता है, पेपर टू जो होता है दो सौ मार्क्स का होता है और तीन घंटे का समय दिया जाता है, बीच में कोई ब्रेक नहीं होता है, ये कंटिन्यू होता है तीन घंटे। आप चाहें तो ये तीनों घंटे आप पहले पेपर को दे सकते हैं या तीनों घंटे सेकंड पेपर को दे सकते हैं या तीनों घंटों में आप दोनों पेपर कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> सिलेबस, कई लोगों को डाउट है कि सिलेबस को लेकर के, तो मैं बता दूं पिछली से पिछली बार जो है सिलेबस में थोड़ा सा चेंज आया था, ठीक है, वो चेंज आया है। तो अगर आप पुराना सिलेबस पढ़ रहे हैं तो उसे छोड़ें, नया सिलेबस डाउनलोड करें, ठीक है। UGC NET online syllabus जो है वहाँ पर आपको ये आप नोटिफिकेशन जो है, इस नोटिफिकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लें और यहीं पे ये जो लिंक दिख रही है आपको, इस पर Click करेंगे तो आपको सीधा वो वेबसाइट मिल जाएगी, ठीक है, या फिर यूजीसी की वेबसाइट पे जाकर भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या है, एलिजिबिलिटी जो है वो बिल्कुल पहले की तरह है कि पचपन परसेंट मार्क्स आपके मास्टर डिग्री में होने चाहिए, ठीक है ना, पचपन परसेंट मार्क्स जो है आपके मास्टर डिग्री में होने चाहिए। और अगर आप S C S T O B C में आते हैं तो आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर पॉइंट वन परसेंट भी या पॉइंट टू परसेंट भी जो है कम हो रहे हैं आपके, तो भी आप जो है इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। <clears throat> फिर आप फीस वगैरह देंगे, आपका सबका सब वेस्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आप याद रखें, आपके पचास percent S C S T O B C में और जनरल कैंडिडेट के लिए पचपन परसेंट होने चाहिए। पॉइंट वन भी कम है तो आप नहीं कर सकते हैं अप्लाई इसमें।
ठीक है, एज रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशंस की अगर हम बात करें तो एज के लिए जे आर एफ के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो एज जो है वो तीस साल होनी चाहिए, ठीक है, तीस साल होनी चाहिए। और जबकि आप असिस्टेंट प्रोफेसर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं सिर्फ, तो फिर जो है आपकी एज मैटर नहीं करती है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जे आर एफ अगर आपको चाहिए तो आप तीस साल के अंदर अंदर में आपको जो है, अ, अप्लाई करना होता है, ठीक है, ये क्रैक करना होता है इसे। रिजर्वेशन वही है, पंद्रह परसेंट जो है एस सी के लिए, seven point five percent S T के लिए, सत्ताईस परसेंट ओ बी सी के लिए और दस परसेंट ई डब्ल्यू एस के लिए दिया गया है इसमें। तो इस तरीके से आप जो है फॉर्म को फिल करेंगे। कोई भी डाउट अगर आपका आता है तो आप कमेंट बॉक्स में करके पूछ सकते हैं। ये थी नोटिफिकेशन की अहम बातें जो मैंने आपको बताई। और भी कोई डाउट हो तो आप मुझे जो है कमेंट करें, तो हम जो है आगे अपनी वीडियो में इस पर डिस्कस करेंगे। तैयारी कर रहे हैं आप UGC NET paper 1 के लिए तो आप हमारी पूरी सीरीज़ देख सकते हैं, पूरे वीडियो की सीरीज़ को देख सकते हैं। हर एक टॉपिक पर आपको जो है वीडियोस वहाँ पे मिल जाएगी। Research aptitude, teaching aptitude, communication, ठीक है, हर एक पर वीडियो मैंने बना रखी है। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, क्लिक करें और वो वीडियो हमारी जरूर देखें। सो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.